hello friends, हम लोग आ चुके हैं आज के tutorial में। हम लोग mobile phone से जो वेब डेवलपमेंट का course चलाया था मैंने, आप लोग को वो सिखाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना है कि आज मेरा पहला वीडियोज़ है, तो सबसे पहले आप लोग को सिखा देता हूँ कि पहले डाउनलोड करना बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये वाला ऐप S P C K eight code editor, ये वाला ऐप डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आप लोग को प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली सर्च करना है S P C K code editor. Code editor मेरा पहले ही ऑप्शन आ चुका है, आप लोग को भी इस इसी तरह ऑप्शन आएगा, या आप लोग पूरा देख लीजिए। ये लोगो आप लोग को ये वाला यही वाला इंस्टॉल करना है और दूसरा नहीं कर लेना आप लोग को, और इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। मेरा इंस्टॉल है तो मैं इसको इंस्टॉल नहीं करूँगा। अब आप लोग को आ जाना है अपने ब्राउज़र में, अपने mobile phone में, और यहाँ पास आप लोग को उस ऐप को ओपन करना है। तो मैं ओपन कर रहा हूँ। ये इस, इस तरह का, जब आप लोग new new version new download करेंगे तो ये कुछ इस तरह का दिखेगा। तो आप लोग को कुछ नहीं करना, आप लोग कहीं पर मत ध्यान दीजिएगा। आप लोग को यहाँ पास जो थ्री लाइन पर क्लिक करना है, यहाँ पास क्लिक करने के बाद आप लोग को वर्क स्पेस पे बगल वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना, वर्क स्पेस पर क्लिक कर देना। अब आप लोग इसको खिसका दीजिएगा, साइड कर दीजिएगा, और यहाँ पास एक क्रिएट कर दीजिएगा एक फोल्डर क्रिएट करना बोल रहा है कि ये कौन सी फाइल क्रिएट करना है तुमको। तो यहाँ पास मैं क्रिएट कर क्रिएट पर बटन पर क्लिक कर रहा हूँ। तो ये पूछ रहा है आप लोग को कौन सी फाइल चाहिए, मतलब जे एस आप लोग बहुत सारी लैंग्वेज होती है ना, आप लोग किसके साथ काम ना चा, काम करना चाहते हैं, H T M L bootstrap, H T M L, H T M L JavaScript, H T M L React, किसके साथ आप लोग काम करना चाहते हैं। तो आप लोग यहाँ पर सिंपली हम लोग HTML का tutorial चलाएंगे। तो HTML पर क्लिक करना है आप लोग को। यहाँ पास HTML, यहाँ पास फाइल नेम दे देना है, फोल्डर नेम tutorial, आप लोग कुछ भी नाम धर सकते हैं, आप दे सकते हैं, और क्रिएट बटन पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आप लोग को ये ऑटो कंप्लीट ये कोड अपने मन से जनरेट कर दे रहा है। देखो ये index dot H T M L file भी बना दिया, कोड भी एडिट कर दिया अपने मन से। देखो आप लोग को कुछ करना भी नहीं पड़ा, इतना सारा कोड लिखना पड़ता आप लोग को। ये बॉयलर प्लेट होता है, मैं बता दे रहा हूँ कि ये बॉयलर प्लेट होता है HTML का। इन सब से ये सब नहीं लिखेंगे तो काम नहीं चलने वाला आप लोग का, इसको लिखना ज़रूरी होता है। और फिर अंदर आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, मतलब उसके उससे रिलेटेड। और ये देखो मैं इसने अपने मन से जावा स्क्रिप्ट भी इंक्लूड कर दी file main dot J S, और स्टाइल शीट भी सी एस एस की फ़ाइल भी इंक्लूड कर दी है style dot C S S. और इसमें भी पाथ दे दिया है। ये देखो पाथ दिए, link relation style relation style sheet href दे दिया है, स्टाइल डॉट सी एस एस और मेन डॉट जी एस सबका दे दिया। अब आप लोग को यहाँ पास कुछ नहीं करना, आप लोग को देखना है यहाँ पास सर्च बटन के बगल में एक तीन कोने का ग्रीन बटन दिख रहा है, आप लोग को इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखो HTML ये टाइटल दे रहा है फाइल का, और ये नथिंग टू सी हेयर ये पैराग्राफ टैग जो लगा है नीचे वो दिखा रहा है। तो आप लोग को बैक आ जाना है एक बार। बैक आने के बाद फिर आप लोग को यहाँ पास दिखा रहा हूँ HTML लिखा है, आप लोग को यहाँ पास कुछ भी लिख देना है। जैसे जैसे मैं लिखते हूँ H T M L tutorial for beginner beginners, इसको लिख के, और मैंने ये पैराग्राफ टैग जो लगा है इस पर दूसरा कुछ मैं लिख दे रहा हूँ आप लोग को सिंपली दिखाने के लिए, web web development tutorial for free. अब इस पर क्लिक करना है आप लोग को, ये ग्रीन वाले बटन पर। इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखो हमारा टाइटल भी चेंज हो गया, H T M L tutorial for for beginners, और नीचे जो पैराग्राफ टैग मैंने लगाया है web development tutorial for free, ये इसको मैंने लिखा है तो यही शो कर रहा है यहाँ पास। अब आप लोग को ये अंदाज़ा हो गया होगा कि ये कैसे ब्राउज़र में दिखा रहा है। तो ये बेस्ट ऐप है coding करने के लिए। आप लोग को जैसे वेब डेवलपमेंट करना है तो इससे अच्छा ऐप मैं अभी तो शायद नहीं, इसमें ऐड भी नहीं दिखाता, नहीं बहुत सारे ऐप में ऐड बहुत दिखाता है, आप लोग को तंग कर लेगा, इसमें एक भी ऐड नहीं दिखाएगा आप लोगों को। अब बैक आना है आप लोग को, मैं ये पैराग्राफ टैग है, ये पैराग्राफ आप लोग को और भी टैग के बारे में बता दे रहा हूँ। जैसे आप लोग को नीचे आना है, आप लोग को यहाँ पास यहाँ पास जैसे क्लिक किया और ये जो कट बटन, कट के नीचे जो इन, इसको हम लोग इंटर मान लो, इंटर है, इंटर जैसे लैपटॉप में इंटर की बटन होती है उसी तरह ये इंटर की बटन है। तो आप लोग को उसी तरह इस्तेमाल करना। आप लोग इसको दबाएंगे तो ये नीचे आ जाएगा, ये देखो जितना दबाएंगे नीचे आएगा। अब आप लोग को यहाँ पास एच वन टैग के बारे में बता देता हूँ। एच वन टैग एक हेडिंग टैग होता है। जैसे मैंने हेडिंग एच वन लगाया, मैंने एच वन लिख कर जैसे ही मैंने इंटर दबाए, देखना आप लोग, जैसे मैं इसको काट दे रहा हूँ, पहले काट तो नहीं, नीचे ही लिख देता हूँ एच और वन टू अब की लगा देता हूँ, एच टू लिखा मैंने, और नीचे कट वाली बटन के नीचे जो इसको मैं इंटर ही बोलूँगा, आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना कि इंटर कहाँ से आ गया इसमें मोबाइल में।
तो आप लोग इसको जो एरो की एरो वाली बटन है इसको इंटर ही समझना। तो मैं जैसे ही एरो वाली की दबाऊँगा तो ये देखो ऑटो कंप्लीट एच टू लिख गया इसमें। आप लोग लिख भी सकते हैं, आप लोग ऐसा भी कर सकते हैं। और ये वाले बटन भी आप लोग याद कर लेने, क्लास के नीचे जो ये बटन है ये ये इधर से उधर हो जाएंगे, ये देखो ये इधर जा रहा है और ये इसको इधर, ये वाला टैप कर रहा हूँ तो ये इधर जा रहा है। आप लोग इस इनका भी बहुत इस्तेमाल होगा। जैसे मैं इसको इसको दबाऊंगा तो ये नीचे आएगा, इसको दबाऊंगा तो मैं ऊपर जाऊंगा। ये देखो इनका भी बहुत इस्तेमाल है, आप लोग इनका इस्तेमाल सीख लीजिएगा। अब जैसे मैं यहाँ पास आ गया, एच वन में मैंने कुछ कंटेंट डाल दिया, जैसे मैं कुछ भी डाल देता हूँ कंप्लीट। अरे क्या हो रहा है भाई, वो मैंने वो वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा था उसीलिए उसने थोड़ा वो कर दिया। चलो ठीक है, फिर से मैं वो कर लेता हूँ। अब जैसे मैं एच टैग एच पहले एच वन देख लेते हैं। एच वन स्नैपेट पूरी प्रिंट हो चुकी है। अब हम लोग यहाँ पास कंप्लीट web tutorial, अब अब इसको रन करके मैं दिखाऊंगा आप लोग को, तो ये हेडिंग दिखाई दिखेगी आप लोग को। ये देखो कंप्लीट web tutorial. और ये जो पैराग्राफ टैग है ये नीचे जो लगा था ये उस त, ये पैराग्राफ टैग में इस तरह दिखेगा। और हेडिंग लगाएंगे तो आप लोग को ये बोल्ड और बड़ा थोड़ा एच वन में एच वन में लगाएंगे तो आप लोग को ये बड़ा दिखेगा। अब नीचे आ जाना है आप लोग को। नीचे आने के बाद एच टू में भी कुछ भी कंटेंट डाल देता हूँ, कंप्लीट web tutorial. फिर इसको मैं रन करके देखता हूँ। ये देखो अब ये H two tag H one tag से थोड़ा छोटा दिखा रहा है आप लोग को, है वही मगर बोल्ड भी है थोड़ा। एच वन एच वन ज़्यादा हेडिंग ले लेता है, जगह ज़्यादा ले लेता है। आप लोग एच टू भी लगा सकते हैं, जहाँ जैसे जहाँ पास आप लोग को लगाना हो जो टैग वही जहाँ साइज़ के हिसाब से आप लोग लगा सकते हैं। अब एच थ्री लिखा मैंने और इंटर प्रेस किया तो ये देखो अब इसमें भी कंप्लीट कुछ भी कंटेंट डाल देते हैं आप लोग। मैं इसी को डाल रहा हूँ क्योंकि इसमें साफ साफ दिखेगा कितना बड़ा जगह, कितनी जगह ले रहा है ये। तो मैं फिर कोई इस बटन पर क्लिक करूँगा और ये देखना complete web tutorial, complete web tutorial, तीनों उससे पहले पहले सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, सब इसी तरह लाइन से प्रिंट हो रहे हैं। अब एच फोर दिखा देता हूँ, फिर इसके बाद आप लोग देख लेना कैसे होता है कंप्लीट web tutorial. बस इसको मैंने फिर बटन पर क्लिक किया, ये देखो ये एच थ्री से भी छोटा प्रिंट हो रहा है और बोल्ड है, वैसे पी टैग के बराबर मगर बोल्ड है।
तो आप लोग हेडिंग टैग तो सीख गए होंगे, पैराग्राफ टैग भी इसी तरह है। अब यहाँ पास आप लोग कुछ भी कंटेंट डाल दीजिएगा, जैसे मैं ऐसे थोड़ा भरे दे रहा हूँ टेक्स्ट, अब मैं ज़्यादा बड़ा फ्रंट एंड का वो नहीं लेना चाहता कि एक एक आप लोग को दिखाऊँ। कुछ भी आप लोग उठा लेना बहुत कॉपी करके। अब इसको मैंने इतना कंटेंट डालने के बाद पैराग्राफ टैग में अब इसको रन करूँगा, देखना ये देखो ये हेडिंग टैग है, ये पैराग्राफ टैग है, तो ये इस तरह प्रिंट हो रहा है। अरे इसने css तो अपने मन से इंक्लूड कर लिया, आप लोग css डाल सकते हैं। तो आऊँगा मैं css पर भी, पहले हम लोग HTML का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन भी आज ले लिया हम लोगों ने, देख लिया कैसे एच वन और P tag, paragraph tag, heading tag, paragraph tag काम करते हैं। देखो हमारा इस तरह का कंटेंट दिखाई दे रहा है, वेबसाइट बन के तैयार हो चुकी है। ये हम लोग मोबाइल में खोले हुए तो इस तरह दिख रहा है, थोड़ा लैपटॉप या पीसी में इसी तरह दिखेगा, मगर थोड़ा बड़ा बड़ा दिखेगा तो थोड़ा जगह भी लेगा। आप लोग यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना, जैसे डेस्कटॉप साइट पर आप लोग जाना चाहते हैं, डेस्कटॉप पर कैसे दिखेगा तो दिखेगा तो उसी तरह, मगर थोड़ा सा वो चेंजेस हो जाएगा, थोड़ी बगत बड़ी जगह ले लेगा। आप लोग यहाँ पर डेस्कटॉप मोड पर क्लिक कर देना, ये देखो इस तरह उसमें दिखेगा लैपटॉप में, इतना इतनी इतनी जगह लेगा। ये दिखेगा मोबाइल में ही, मगर ये डेस्कटॉप वर्जन में थोड़ा सा दिखा रहा है। तो आप लोग को यहाँ पर मोबाइल में करना है तो मोबाइल में देखना और डेस्कटॉप साइड पर करना है डेस्कटॉप साइड पर क्लिक। अब इसमें बैक आ जाऊँगा। आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में।